गुड इवनिंग एवरीवन। तो आज हम लोग रीजनिंग का प्रैक्टिस क्लास टू करने वाले हैं। हम लोग सैटरडे से ही रीजनिंग का क्लास स्टार्ट कर चुके हैं। जो लोग प्रैक्टिस क्लास वन नहीं देखे हैं वो लोग जाकर उस क्लास को देख सकते हैं। और आज के प्रैक्टिस क्लास में हम लोग नंबर सीरीज के क्वेश्चन करने वाले हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। आपके एग्जाम में नंबर सीरीज से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसलिए आप लोग के लिए प्रैक्टिस क्लास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस क्लास को आप लोग देखिएगा, साथ में साथ और भी कोई अदर बुक से आप लोग प्रैक्टिस कर लीजिएगा नंबर सीरीज के, ठीक। बाकी प्रीवियस जितने भी क्लास है जीके के, इंग्लिश के, उन सभी क्लासेस को पढ़ते रहिए और अपनी तैयारी अच्छे तरीके से करते रहिए। इस क्लास का आप लोग को पीडीएफ चाहिए तो आप लोग हमारे Telegram Group में ज्वाइन हो सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप लोग को कल के मैराथन क्लास का जो हम आप लोग को जीके कराए थे उसका पीडीएफ आप लोग को दे दिए और उस क्लास को भी आप लोग देख सकते हैं जाकर। बहुत अच्छे तरीके से आप लोग उस क्लास में हम क्वेश्चन करवाए हैं। और डेली आप लोग का रात साढ़े आठ बजे ग्रुप में जो होता है, क्या होता है, क्विज होता है। कितने बजे? साढ़े आठ बजे। तो साढ़े आठ बजे से पहले आप लोग पाँच मिनट ग्रुप में ऑनलाइन आ जाइए कीजिएगा, जिससे आप लोग आपका जो क्विज है वो छूटेगा नहीं। उसमें आप लोग का डेली क्विज होता है। अभी तक चार पाँच क्विज आप लोग का हो चुका है। तो ज़्यादा से ज़्यादा उस क्विज में आप लोग भाग लीजिए और अपना तैयारी को उसमें देखिए कि हमारा तैयारी कैसा चल रहा है। तो चलिए हम लोग आज के क्लास को स्टार्ट करते हैं। पहला नंबर हम लोग देखिए क्वेश्चन क्या होता है। पहला नंबर क्वेश्चन है, पहला नंबर क्वेश्चन को आप लोग सॉल्व करके बताइए कि क्या इसका राइट आंसर होगा, ठीक। उसके बाद हम आप लोग को सॉल्व करके बताएंगे। हमसे पहले आप लोग को सॉल्व करके इसका आंसर कमेंट करके बताते रहना है। देखते हैं कि आप लोग कितना जल्दी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। बाकी हम तो सभी क्वेश्चन को सॉल्व करके आपको बताएंगे ही, लेकिन हम आप लोग से देखना चाहते हैं कि आप लोग कितना सही कर पाते हैं। और देखिए, जब आप लोग का क्लास ख़त्म होता है तो क्लास ऑफलाइन में आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आपका कितना क्वेश्चन सही हुआ, ठीक। जितने हम लोग क्वेश्चन करवाएंगे, दस क्वेश्चन आप लोग को करवाएंगे, दस क्वेश्चन में आप लोग कमेंट करके बताइए कि कितना क्वेश्चन आप लोगों का सही हुआ, ठीक। तो पहला नंबर क्वेश्चन में हम लोग चलते हैं, इसमें क्या कर रहा है देखिए। पहला नंबर जो क्वेश्चन है इसमें आपको किस टाइप का सॉल्व करना है देख लीजिए। देखिए इसमें आप लोगों को क्या है, तीन में हम लोग दो जोड़ेंगे, तीन में हम लोग दो जोड़ रहे हैं तो पाँच आ रहा है, पाँच में चार जोड़ रहे हैं नौ, नौ में हम लोग छः पंद्रह, पंद्रह, पंद्रह में आठ जोड़ेंगे तेईस, तेईस में हम लोग तेईस में हम लोग कितना जोड़ रहे हैं, दस जोड़ रहे हैं तो हमारा तैंतीस आ रहा है। यानी कि देखिए आप लोग दो दो का, यानी कि दो दो का एक्स्ट्रा इसमें जोड़ा जा रहा है। दो से चार, चार से छः हुआ, छः से आठ हुआ, आठ से दस हुआ, यानी कि अब दस से दस में दो जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा बारह हो जाएगा। और इस बारह को हम लोग तैंतीस में जोड़ देंगे तो तैंतीस और बारह कितना हो जाएगा, तीन दो पाँच और तीन एक चार, यानी कि पैंतालीस इसका राइट आंसर हो जाएगा।
समझ में आ गया आप लोगों को? देखिए कुछ नहीं करना है, इसमें जो इस तीन और पाँच के बीच का अंतर क्या है, दो, यानी कि तीन में हम लोग दो जोड़े तो पाँच आया, पाँच में चार जोड़े तो नौ आया, नौ में छः जोड़े तो पंद्रह आया, पंद्रह में आठ जोड़े तो तेईस आया और तेईस में दस जोड़े तो तैंतीस आया। यहाँ तक तो ठीक है। अब आगे कौन सा नंबर हमको जोड़ना है कि नेक्स्ट नंबर यहाँ पर आ जाए, तो यहाँ पर तो इसमें इससे आप लोग देखिएगा दो से चार कैसे आया, दो में जब दो जोड़े तो चार आया, चार में जब दो जोड़े तो छः आया, छः में दो जोड़े तो आठ आया, आठ में दो जोड़े तो दस आया और दस में दो जोड़ेंगे तो बारह आएगा और बारह जो आया उसको हम लोग तैंतीस में जोड़ दिए तो हमारा पैंतालीस राइट आंसर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सेकंड नंबर हमारा क्वेश्चन है। सेकंड नंबर क्वेश्चन को आप लोग सॉल्व कीजिए और इसको अब राइट आंसर आप लोग बताइए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। नंबर सीरीज में बस केवल आपको देखना है, इसमें जोड़ घटाव हो रहा है या फिर गुना हो रहा है, स्क्वायर हो रहा है, क्यूब हो रहा है, क्या हो रहा है, यही सब आप लोग को देखना है। ठीक, तो देखिए सेकंड नंबर क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं, इसमें क्या कह रहा है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको बताना है कि राइट आपका नंबर क्या आने वाला है। तो देखिए यहाँ पर आप लोग को किस तरह से इसको सॉल्व करना है। यहाँ हम लोग एक छोड़ के हम सीधे आगे की ओर नंबर की ओर चलेंगे। देखिए यहाँ पर सिंपल से आसान, दस में एक जोड़ रहे हैं तो ग्यारह आ रहा है, ग्यारह में एक जोड़ रहे हैं तो बारह आ रहा है और बारह में एक जोड़ रहे हैं तो तेरह आ रहा है। ठीक, तो यानी कि एक एक नंबर को छोड़ कर कर रहे हैं तो इसका आंसर आने वाला है। तो हम लोग यहाँ पर देखिए पंद्रह में यहाँ इधर से पीछे से चलते हैं, तेरह में कितना जोड़ेंगे, एक जोड़ेंगे तो चौदह आएगा और चौदह में एक जोड़ रहे हैं तो यहाँ पर पंद्रह आ रहा है। तो यहाँ पर आप लोग का चौदह यहाँ पर राइट आंसर होने वाला है। ठीक, आप लोग इधर से भी कर सकते हैं या फिर इधर से भी करें, लेकिन इधर से जोड़ने में आपको आसान हो जाएगा, इसलिए इधर से ही ले चलते हैं। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, फोर्टीन हो जाएगा। बीच में क्या आएगा, फोर्टीन आएगा। ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। नेक्स्ट नंबर चलते हैं, थर्ड नंबर। थर्ड नंबर देखिए, देखिए आप लोग को समझ में तो आ रहा है, समझ में नहीं आएगा तो आप लोग को दोबारा हम समझा देंगे। नेक्स्ट नंबर क्या है, इसको आप लोग सॉल्व करके जल्दी जल्दी बताइए कि इसका राइट आंसर क्या होने वाला है। इसका राइट आंसर आपका क्या होने वाला है, जल्दी जल्दी आप लोग कमेंट करके बताइएगा। इसमें भी कुछ नहीं है, इसमें भी बस केवल आपको क्या करना है, ऐड करना है। अब देखिए नौ में हम लोग कितना जोड़ेंगे तो सोलह आएगा, नौ में हम लोग छः जोड़ेंगे तो सोलह नहीं आएगा बल्कि पंद्रह आता है। नौ में हम लोग सात जोड़ेंगे तो पंद्रह आएगा। ठीक, सोलह में हम लोग कितना जोड़ेंगे तो आ, हमारा आएगा, सोलह में हम लोग चौदह जोड़ेंगे तो फोर्टीन जोड़ेंगे तो तीस आ रहा है। ठीक, अब हम लोग तीस में कितना जोड़ रहे हैं तो अंठावन आएगा, तो हमारा अट्ठाईस जोड़ेंगे। अब यहाँ पर है कि अंठावन में हम लोग कितना जोड़ेंगे तो यहाँ पर आंसर आ जाना चाहिए। ठीक, तो अब इसको पता करने के लिए हम लोग को ऊपर वाला जो नंबर है उसमें देखना पड़ेगा। देखिए यहाँ पर क्या है, हम लोग सात में सात में सात जोड़ रहे हैं तो यहाँ पर चौदह आ रहा है। ठीक, यानी कि गुना हो रहा है। सेवन में सात गुने दो कर रहे हैं तो चौदह आ रहा है, फिर चौदह गुने दो किए तो अट्ठाईस आया, और अट्ठाईस गुने दो करेंगे तो कितना आ जाएगा, छप्पन आ जाएगा। अब ये जो छप्पन आया, इस छप्पन को हम लोग को अंठावन में जोड़ना है। इस छप्पन और अंठावन जोड़ेंगे तो यहाँ पर आपका राइट आंसर आ जाएगा, यानी कि छप्पन में हम लोग अंठावन जोड़ेंगे तो कितना आएगा, आठ से चौदह की चार हासिल एक, पाँच पाँच दस एक चौदह ग्यारह, सॉरी एक सौ चौदह आपका राइट आंसर हो जाएगा। वन वन फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो आप लोगों को समझ में आ गया। फिर से आप लोग को बता देते हैं, देखिए कुछ नहीं किए हैं, यहाँ पर किए हैं बस की यहाँ पर देखना है कि नौ नाइन में हम लोग कितना ऐड करेंगे कि हमारा सिक्सटीन आएगा। नाइन में हम लोग सेवन ऐड किए तो हमारा सिक्सटीन आया। सेवन में हम लोग कितना, सॉरी सिक्सटीन में हम लोग कितना फोर्टीन ऐड करेंगे तो हमारा आ जाएगा थर्टी। थर्टी में हम लोग ट्वेंटी एट ऐड किए तो फिफ्टी एट आया, और फिफ्टी एट में हम लोग को बताना है कितना ऐड करेंगे तो हमारा वन कितना ऐड करेंगे तो हमारा यहाँ पर राइट आंसर आने वाला है। तो हम लोग यहाँ से चेक करेंगे कि किस तरह से हम लोग जोड़े हैं कि आपका नेक्स्ट नंबर आया है। तो सेवन गुने सेवन इंटू टू किए तो फोर्टीन आया, fourteen into two twenty eight, और ट्वेंटी एट इंटू टू करेंगे तो हमारा क्या आएगा फिफ्टी सिक्स, और यही फिफ्टी सिक्स को हम लोग फिफ्टी एट में जोड़े तो आ गया हमारा one one four right answer. Next चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा, देखिए ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, forty five, forty two, forty nine, forty six और फिफ्टी थ्री। नेक्स्ट नंबर हमारा क्या होगा, इन चारों ऑप्शन में आप लोगों को सही बताना है। और आप लोग अच्छे तरीके से मेहनत करते रहिए और जितने भी क्लासेस कराए उनको अच्छे तरीके से पीजिए। क्विज आप लोग जब देते हैं तो आप लोग देखते हैं, मैं ये बात हम आप लोगों को हर एक क्लास में बोले हैं कि आप लोग सिंपल सिंपल क्वेश्चन को गलती करते हैं। एग्जाम में भी आप लोग को उतना हार्ड क्वेश्चन आने वाला नहीं है, बहुत ही मीडियम बोले तो कुछ कुछ ऐसा क्वेश्चन तो होंगे ही जो कि आपको परेशान करने वाले हैं, बट लेकिन उतना भी आपके लेवल के जाने वाले नहीं हैं। तो इसलिए आप लोग गलती एग्जाम में भी नहीं कीजिएगा सिंपल सिंपल क्वेश्चंस में। <clears throat> सिंपल सिंपल क्वेश्चन आप लोग सोचते हैं कि ये तो सिंपल है हम लोग कर लेंगे, और हार्ड क्वेश्चन आप लोग कर लेते हैं, सिंपल क्वेश्चन ही नहीं कर पाते हैं। देखिए यहाँ पर आप लोग क्या है, यहाँ पर देखिए क्या है, यहाँ पर भी हम लोग इसमें किस तरह से इसको हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। देखिए इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, देखिए किस तरह से। 45 में हम लोग कितना जोड़ रहे हैं तो 49 आ रहा है, 4 जोड़ रहे हैं, ठीक, यानी कि 45 में 4 जोड़ रहे हैं तो उनचास आ रहा है, और उनचास में 4 जोड़ रहे हैं तो हमारा तिरपन आ रहा है, ठीक। तो हम लोग इसी तरह से एक नंबर छोड़ एक फिर हम लोग एक एक नंबर छोड़ के चल रहे हैं तो इसका तो यूज कर नहीं सकते हैं, ये वाला का यूज करेंगे। 42 में हम लोग 4 ऐड करेंगे तो 46 आएगा, और एक नंबर छोड़ के 46 में हम लोग 4 ऐड करेंगे तो हमारा 50 राइट आंसर आएगा। ये हम लोग किस तरह से किए आप लोग को समझ में आया? फिर से आपको बताते हैं। देखिए फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव है, हम लोग फोर्टी फाइव से फोर्टी टू पर जाएंगे तो आपका आंसर इस तरह से बिल्कुल आएगा नहीं, इस तरह से करेंगे तो हम लोग एक एक नंबर को छोड़कर चलते हैं। फोर्टी फाइव में हम लोग फोर जोड़ रहे हैं तो फोर्टी नाइन आ रहा है। फिर हम लोग एक नंबर छोड़े, फोर्टी सिक्स को छोड़ के फोर्टी थ्री पर गए तो फोर्टी नाइन में हम लोग फोर जोड़ रहे हैं तो फिफ्टी थ्री आ रहा है। अब इसको छोड़ के यहाँ पर चले जाएंगे तो यहाँ तो हमारा आंसर आएगा नहीं, हमको यहाँ पर आंसर लाना है। तो हम लोग इस नंबर पर चलते हैं। फोर्टी टू में हम लोग फोर जोड़ेंगे तो फोर्टी सिक्स आएगा, एक नंबर छोड़ के हम लोग फोर्टी सिक्स की ओर गए। अब यहाँ पर फिफ्टी थ्री को छोड़ेंगे, अब नेक्स्ट जाएंगे यानी कि फोर्टी सिक्स में हम लोग फोर जोड़ेंगे तो हमारा आ जाएगा फिफ्टी, तो फिफ्टी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आप लोगों को समझ में आ गया। अब चलते हैं हम लोग नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट नंबर भी बहुत सारा आसान है, इसको आप लोग सॉल्व कीजिएगा। अभी तक हम लोग एक दो तीन क्वेश्चन सॉल्व कर लिए, चार क्वेश्चन कर लिए हैं। चलिए इसको आप लोग सॉल्व कीजिए। इसमें आपको क्या करना है, देखिए हमसे पहले आप लोगों को सॉल्व करके बताना है। इसमें आप लोगों को क्या करना है, देखिए इसमें आप लोगों को करना है कि टू सिक्स ट्वेल्व ट्वेंटी, आप लोगों को इसको राइट आंसर बताना है कि क्या होगा, टू सिक्स ट्वेल्व और ट्वेंटी है। अब देखिए यहाँ पर हम लोग ए, क्या करेंगे, इंटू करके देखते हैं। टू थ्री जा सिक्स, ठीक, और ए, दो तीन दो दूनी छः दूनी बारह और बारह आठ बीस, इस टाइप से नहीं होगा, नहीं होगा। तब तक आप सॉल्व कीजिए, हम भी थोड़ा सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। इसमें थोड़ा हो सकता है, देखिए हाँ इसमें किस टाइप से होगा, देखिए नंबर से इसमें थोड़ा सा हो जाता है। ऐड करके देखेंगे, चार दो छः हो गया, छः और छः बारह, ऐड करेंगे तो बारह आएगा। बारह में हम लोग आठ जोड़ ऐड किए तो हमारा कितना है, बीस आया। अब हम लोग बीस में कितना ऐड करेंगे कि हमारा यहाँ पर नंबर आ जाना चाहिए, ठीक। तो इसको पता करने के लिए हम लोग ऊपर वाले नंबर में चेक करेंगे कितना से हम लोग कितना जो फोर में हम लोग कितना ऐड किए तो सिक्स आया, टू, सिक्स में हम लोग कितना ऐड किए तो एट आया, टू, और आठ में भी हम लोग एट में भी दो ऐड करेंगे तो हमारा क्या आएगा, दस आ जाएगा। तो यानी कि बीस को बीस में हम लोग दस जोड़ेंगे तभी हमारा आंसर आएगा। तो बीस में हम लोग दस जोड़ेंगे तो कितना आंसर आ जाएगा हमारा, तीस, इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक। तो समझ में आ गया। अब हम लोग नेक्स्ट नंबर की ओर चलते हैं, फिर से एक बार इसको बता देते हैं। देखिए टू में हम लोग कितना ऐड करेंगे तो सिक्स आएगा, फोर ऐड करेंगे। सिक्स में हम लोग सिक्स ऐड करेंगे तो ट्वेल्व आएगा, और ट्वेल्व में हम लोग एट ऐड करेंगे जोड़ेंगे तो हमारा बीस आएगा। अब हम लोग को पता करना है कि बीस में कितना ऐड करेंगे तो हमारा यहाँ पर राइट आंसर आने वाला है। तो इसके लिए हम लोग इसमें देखना पड़ेगा।
तो चार, चार, चार में हम लोग दो जोड़े तो छः आया, यानी और छः में हम लोग दो जोड़े तो आठ आया, यानी कि दो दो का पेड़ आप लोग चल रहा है। तो इसलिए आठ में भी हम लोग दो जोड़ेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा दस, यानी कि बीस में हम लोग दस जोड़ेंगे तो आपका तीस आने वाला है, तो तीस इसका राइट आंसर हो जाएगा। समझ में आ गया। अब अब चलते हैं नेक्स्ट नंबर। नेक्स्ट नंबर है यही था, हाँ नेक्स्ट नंबर one two six twenty four और वन ट्वेंटी है। चलिए इसको आप लोग को बताइए क्या करना है, इसमें गुना करना है, जोड़ना है, घटाना है, स्क्वायर क्यूब सभी करके इसको आप लोग देखिए। इसमें सभी चीज़ आप लोग अप्लाई करके देख लीजिए क्या इसमें राइट आंसर कौन अप्लाई होगा और किससे आपका राइट आंसर आने वाला है। चलिए हम आप लोग को बताते हैं। इसमें देखिए, इसमें हम लोग क्या करेंगे, वन में हम लोग टू का गुना करेंगे। वन में हम लोग टू का गुना करें तो टू आ गया। टू में हम लोग थ्री का गुना करें तो टू थ्री या सिक्स, ठीक। फिर हम लोग ऐसे ही एक एक नंबर बढ़ते चले जाए। सिक्स में फोर इंटू करेंगे तो हमारा ट्वेंटी फोर आ जा रहा है। छः चार को चौबीस, सिक्स फोर या ट्वेंटी फोर। ट्वेंटी फोर में हम लोग क्या इंटू कर रहे हैं, गुना कर रहे हैं, पाँच गुना कर रहे हैं, तो हमारा एक सौ बीस आ रहा है। और एक सौ बीस में हम लोग छः गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा सात सौ बीस, इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए हम लोग क्या किए, इसमें किए कि हम लोग इंटू का यूज किए, गुना किए, यानी कि एक में हम लोग दो गुना किए तो हमारा दो यहाँ पर आया है, ठीक। दो में हम लोग तीन गुना किए तो हमारा छः आया है। छः में, में हम लोग चार गुना किए तो चौबीस आया। उसी तरह से चौबीस में हम लोग पाँच गुना किए तो एक सौ बीस आया, यानी कि एक एक आपका बढ़ते गया, एक दो तीन चार, तो हमारा लास्ट में एक सौ बीस में कितना गुना करेंगे, छः गुना करेंगे तो हमारा सात सौ बीस राइट आंसर आ जाएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट नंबर की ओर चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है, चलिए इसको आप लोग सही जवाब इसको आप लोग दीजिए। सही जवाब आपको इसका देना है, क्या इसका राइट आंसर होने वाला है। जल्दी जल्दी आप लोग बताइएगा। ओहो, यहाँ पर एक गलती हो गया इस क्वेश्चन में, आप लोग गलती हो गया है। यहाँ पर चार होगा, पाँच होगा, तेरह होगा और फिर चालीस होगा, ठीक है। इस तरह से होगा, इस तरह से आपको देखना है। चार पाँच तेरह चालीस। अब यहाँ पर आप लोग सॉल्व कीजिए, चार पाँच तेरह चालीस, इसको आप लोग सॉल्व करके जल्दी जल्दी बताइए क्या इसका राइट आंसर होगा। देखिए यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है, यहाँ भी हम लोग जोड़ वाला ये करते हैं और इसका हम लोग सॉल्व करने की कोशिश करते हैं क्या होगा। चार में चार का हम लोग चार में एक जोड़े तो कितना आया, पाँच आया, ठीक। अब हम लोग पाँच में कितना जोड़ेंगे तो तेरह आएगा। पाँच में हम लोग जोड़ेंगे सात जोड़ेंगे, आठ जोड़ेंगे, सॉरी सॉरी चार में यहाँ एक जोड़े तो पाँच आया, आठ में हम लोग पाँच में हम लोग आठ जोड़ेंगे तो तेरह आएगा और तेरह के लिए हम लोग चालीस पे जाना है तो हम लोग को क्या जोड़ना पड़ेगा, ये तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तेरह में हम लोग चालीस जोड़ेंगे तो फिर तो ये बीच में आपका गैपिंग जो है वो ज़्यादा हो जाता है।
सही है, सही है, बिल्कुल सही है। यहाँ पर हम लोग सत्ताईस जोड़ेंगे, यानी कि तेरह में आप लोग, तेरह में आप लोग सत्ताईस जोड़िएगा, सत्ताईस घटाएंगे। नहीं, यहाँ पर लगता है क्वेश्चन ही कुछ मिस्टेक लग रहा है। सही, एक बार और से सुधार लीजिए इसको। क्वेश्चन चार पाँच तेरह चालीस, हाँ हाँ बिल्कुल क्वेश्चन सही है, बिल्कुल सही है। अब इन-, इनको सॉल्व करते हैं। देखिए चार है, पाँच है, तेरह है और इसमें आपका चालीस है, ठीक। तो चार से हम लोग पाँच पे गए तो चार एक पाँच हो गया, ठीक। यहाँ पर आपका क्या है, आठ पाँच तेरह हो गया, और यहाँ पर हम लोग तेरह में हम लोग सत्ताईस जोड़ेंगे तो आपका क्या आ जा रहा है, चालीस आ जा रहा है। तेरह में हम लोग सत्ताईस जोड़े, चार में एक, पाँच में आठ जोड़े तो तेरह आया, तेरह में हम लोग सत्ताईस जोड़े तो चालीस आया। अब हम लोग करना है कि सच्चा चालीस में हम लोग को कितना नंबर जोड़ना है कि आपका राइट आंसर आ जाए। यहाँ पर क्वेश्चन के कारण थोड़ा मिस्टेक हो गया था, इसके लिए आपको सॉरी, थोड़ा हमको भी कन्फ्यूजन हो गया था, ठीक। तो यहाँ पर देखिए चालीस में हम लोग क्या जोड़ेंगे कि हमारा राइट आंसर आ जाएगा, ठीक। तो चालीस में हम लोग को क्या जोड़ना है देख लीजिए, यहाँ यहीं पर लिख लीजिए थोड़ा, ठीक है, ठीक। चालीस में हम लोग क्या जोड़ेंगे तो आपका आ जाएगा। तो देखिए हम लोग यहाँ पर जोड़े थे चार में, ए, चार से हम लोग एक गए तो पाँच आया, पाँच से हम लोग आठ गए तो आपका, उम, तेरह आया, तेरह में हम, और तेरह में हम लोग सत्ताईस जोड़े तो आपका चालीस आया। तो हम लोग किस तरह से गए, एक से आठ से फिर सत्ताईस हुआ। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर आपका क्या हो जा रहा है, क्यूब हो जा रहा है, यानी कि वन का क्यूब आपका वन ही होता है, टू का क्यूब हमारा एट हो गया, थ्री का क्यूब हमारा ट्वेंटी सेवन हो गया। तो हम उसी तरह फोर का क्यूब, फोर का क्यूब क्या हो जाएगा हमारा सिक्सटी फोर हो जाएगा। तो सिक्सटी फोर को हम लोग चालीस में जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, एक सौ चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब जाकर सही हुआ, वहाँ पर क्वेश्चन थोड़ा गलती हो गया था, इस कारण से आंसर नहीं आ पा रहा था। अब चलते हैं नेक्स्ट नंबर की ओर। वहाँ पर आप लोग सुधार लीजिएगा, यहाँ पर जो है ना बीच में पाँच भी होगा, चार पाँच तेरह, चार पाँच तेरह होगा, ठीक। आगे चलते हैं, आगे नंबर क्वेश्चन ये वाला देखिए, ये वाला भी क्वेश्चन बहुत आसान है, तो इसको आप लोग सॉल्व, अ, कीजिए जल्दी जल्दी, क्या इसका राइट आंसर होगा। इस टाइप का हम क्वेश्चन पिछले अभी कर चुके हैं, तो आप लोग को इसमें प्रॉब्लम नहीं होगा। देख लीजिए यहाँ पर देखिए हम लोग क्या करना है, अ, यहाँ पर भी कुछ नहीं करना है, एक एक नंबर को हम लोग, अ, छोड़ कर चलते हैं। यहाँ पर आपका, यहाँ पर भी सॉरी एक एक नंबर छोड़ के नहीं, यहाँ पर स्क्वायर वाला लगेगा। देखिए चार में हम लोग, अ, चार में एक जोड़े तो इकतालीस आया, और इकतालीस में हम लोग कितना जोड़ेंगे तो पैंतालीस आएगा, हमारा आएगा चार जोड़ेंगे तो इकतालीस में चार जोड़ेंगे तो पैंतालीस आएगा। अब पैंतालीस में हम लोग कितना जोड़ेंगे तो हमारा चौवन आएगा।
कितना जोड़ेंगे तो नौ, नौ जोड़ेंगे तो हमारा चौवन आ रहा है। उसके बाद हम लोग चौवन में कितना जोड़ेंगे तो यहाँ पर आपका राइट आंसर आने वाला है। तो हम लोग चौवन में क्या जोड़ेंगे, कितना जोड़ेंगे ये हमको कैसे मालूम चलेगा, तो ये मालूम चलेगा हम लोग को यहाँ से ऊपर वाला नंबर से एक चार नौ से एक हमारा इसमें हम लोग एक क्या हो रहा है स्क्वायर हम लोग ले चलेंगे। वन का स्क्वायर वन है, टू का स्क्वायर फोर है और थ्री का स्क्वायर यहाँ पर नाइन है। तो हम लोग चार का स्क्वायर क्या हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। तो यानी कि चौवन में हम लोग सोलह जोड़ेंगे, चौवन में हम लोग सोलह जोड़ेंगे तो कितना आंसर आ जाएगा आपका, सत्तर इसका राइट आंसर आ जाएगा, सत्तर इसका राइट आंसर आ जाएगा। देखिए आप लोगों को फिर से इसको समझा देते हैं, एक बार में आपको हो सकता है समझ में ना आए, हमको समझाने में भी हो सके दिक्कत हो, तो इसलिए आपको दोबारा से समझाते हैं। देखिए चालीस से हम लोग इकतालीस की ओर गए तो हम लोग वन का स्क्वायर करेंगे, वन का स्क्वायर करें, वन स्क्वायर करके ले जाएंगे, वन का स्क्वायर वन ही होता है, ठीक। चालीस में हम लोग वन का स्क्वायर जोड़ेंगे यानी कि एक जोड़ेंगे तो इकतालीस आया। फिर इकतालीस में हम लोग टू का स्क्वायर जोड़ेंगे, टू का स्क्वायर यानी कि फोर होता है, फोर होता है तो पैंतालीस आ गया। पैंतालीस में हम लोग थ्री का स्क्वायर जोड़ेंगे, थ्री का स्क्वायर कितना होता है, नौ होता है, यानी कि पैंतालीस में नौ जोड़ेंगे तो चौवन आएगा। तो उसी तरह से हम लोग चौवालीस, चौवन में, सॉरी चौवन में, फिफ्टी फोर में फोर का स्क्वायर सोलह जोड़ेंगे तो हमारा राइट आंसर कितना आ जाएगा, सत्तर आ जाएगा। उसी तरह से आप लोग सत्तर में पाँच का स्क्वायर यानी कि पच्चीस जोड़िए तो आप लोग का राइट आंसर कितना आ जाएगा, देखिए सब आप सत्तर जो इसका यहाँ पर राइट आंसर आया ना, फिर आगे चेक कर लीजिए आप लोग खुद। फाइव का स्क्वायर हम लोग ट्वेंटी फाइव करेंगे तो सत्तर में हम लोग पच्चीस जोड़ेंगे तो आपका आ जाएगा पाँच सात दो नौ, पंचानवे, पंचानवे इसका है कि नहीं, तो ये आपका सीरीज क्या है, सही है। आगे चलते हैं, आगे है, आगे भी देखते हैं क्वेश्चन है कि हाँ एक क्वेश्चन और होगा आपका, एक क्वेश्चन और होगा, ठीक। यहाँ देखिए अट्ठारह है, बाईस है, तीस है, छियालीस है और आपका एक सेवेंटी एट है। अठारह, बाईस, तीस, छियालीस, सेवेंटी एट। तो इसको आपको सॉल्व करना है। देखिए इसको हम लोग किस तरह से सॉल्व करेंगे और लास्ट में जो क्वेश्चन है वो आपको सॉल्व करके घर से, घर से लाना पड़ेगा। देखते हैं जितना आज आप लोग कराएं समझ में आया या फिर नहीं है। देखिए यहाँ पर ये भी, ये बहुत सिंपल है, इसमें केवल ऐड करना है। अठारह में हम लोग चार जोड़ेंगे बाईस, बाईस में आठ जोड़ेंगे तीस और तीस में हम लोग सोलह जोड़ेंगे तो आपका कितना आया, छियालीस आया। अब कैसे यहाँ पर हम क्यों सोलह जोड़ेंगे, क्योंकि यहाँ पर हम लोग गुना कर रहे हैं। चार का हम लोग गुना करें दो, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, उसी तरह से सोलह दूनी बत्तीस, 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 छियालीस में बत्तीस जोड़ेंगे तो अठहत्तर आया और तीस, उसी तरह से बत्तीस दूनी चौंसठ होता है, यानी कि अठहत्तर में हम लोग चौंसठ जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, एक सौ बयालीस इसका राइट आंसर आ जाएगा। देखिए हम लोग किस तरह से किए हैं, फिर से आपको बताया। देखिए आप लोग दो दो बार बता रहे हैं जिससे आप लोग कोई प्रॉब्लम ना हो। अठारह, अठारह में हम लोग कितना जोड़े, चार जोड़े, बाईस आ गया। बाईस में हम लोग कितना जोड़े, आठ जोड़े, ठीक, तीस आ गया। तीस में हम लोग कितना जोड़े, सोलह जोड़ेंगे तो आपका छियालीस आ जा रहा है। छियालीस में हम लोग बत्तीस जोड़ेंगे तो आपका अठहत्तर आएगा। उसी तरह से अठहत्तर में हम लोग कितना जोड़ेंगे कि आपका आंसर आ जाए, तो इसके लिए हम लोग ये वाला सब में हम लोग चेक करना पड़ेगा। कौन वाला, ये वाला, इसमें इन सभी को चेक करना पड़ेगा। तो देखिए हम लोग इनके बीच कितना आ रहा है, चार में हम लोग दो जोड़, दो आया और बत्तीस में दो गुना करेंगे तो हमारा कितना आएगा, चौंसठ आएगा। इसी चौंसठ को, इसी चौंसठ को हमको अठहत्तर में जोड़ना है। किसमें जोड़ना है, अठहत्तर में जोड़ना है। अठहत्तर में जोड़ेंगे तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा आपका, एक सौ बयालीस। ठीक, चौंसठ को हम लोग अठहत्तर में जोड़ेंगे तो इसका राइट आंसर आपका बयालीस आ जाएगा। नेक्स्ट नंबर हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट नंबर जो है इसको आपको घर से सॉल्व करके लाना है। इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करके लाना है और इसका कमेंट में आप लोग को राइट आंसर बताना है। हम सभी का आंसर देखेंगे कि आप लोगों ने सही बताया है कि नहीं। सभी लोग सॉल्व कीजिएगा और सभी लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा इसका राइट आंसर। ठीक, तो आज का हमारा क्लास कैसा लगा नंबर सीरीज का, ये हमारा सेकंड क्लास है, प्रैक्टिस क्लास है। और इससे पहले जो है हम लोग फर्स्ट प्रैक्टिस क्लास कर चुके थे जिसमें आप लोग को एनालॉजी से रिलेटेड क्वेश्चन कराए थे और इसका पीडीएफ आप लोग को हम Telegram Group में दे देंगे जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप लोग उस ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए और उसमें हम लोग क्विज भी करने वाले हैं आज रात साढ़े आठ बजे। तो क्विज में आप लोग शामिल होना ना भूलें और क्लास में आप लोग डेली आते रहिए। बाकी आप लोग तैयारी अपनी अच्छे तरीके से करते रहिए। चलिए आप लोग से मिलते हैं कल के क्लास में। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।